असलाम अलेकुम राजा बाई ये मेरे पास 150 वाउट के दो सोलर पेनल है ये आपको में नजदिक से भी दिखा देता हूँ ये आप देख सकते हैं ये जो इसका है ये शीशे के अंदर है उपर से इस्ट्री करनी है ये इनका ये तक्रीबर मेरे को यूज कर देवे डेट साल हुए है था मतलं को कि ये मेरा घर बन रहा था तब मैंने ये पैनल्स लिये थे ये में toy दोसो प्र सो बीस वालच की मोटर चलने के लिए पर मोटर तो नहीं चली पर मैंने की 12 वाल्ट की जो मोटर है वह मेंने लीет ही वह चलाता था म gli तो इसके बाद पर यह मैंने यहां पर इसी रख दिये थे तो बाद दिन पर दूम जाएए व्यू जाए बिल्गल नीजिसे ना उने के बराबर थी तो फिर यह मैं श्टेंड लेकर आया तो इस तरह का इस तरह के से मैंने लगा है और जिस तरह से आपने कहा था कि इनकी जो जोना चाहिए, वो इंचाला मैं कोशिश करूँ आ मैंने सही एंगल इसका सेट करने की छोड़ा स्टेन लाकर, यह काफी बड़ा स्टेन भी है, इस पे 300 वाट के 200 ला पेनल लगते हैं और 150 वाट के 3 ला लग जाते हैं, यह काफी बड़ा है, जगा भी काफी गेरी हुए है, यह यहां से वाइर आरी है, यह आप देख सकते हैं, रेड कलर की वाइर आरी है, यह यहां से इसे आकर, यहां से एसी वाइर के साथ ही, डी सी वाइर यहां से नीचे जा रही है, यहां से रजब है, यह मेरी वाइर डी सी वाइर नीचे आरी है, यह जो रेड कलर की है, यह म यह मैंने एक मल्टिमीचर लगाया हुआ है यह एसी के साथ है यह अभी मैक्सिमम कितने अम्पेर ले रहा है और कितने वार्ट इसने ज्यादा ज्यादा लिये और अभी कितने वार्ट मैक्सिमम ले रहा है यह और कितनी बिजली कंसूम कर चुका है कितनी देर से यह चलना है यह लोगाया है और वोल्टेज कितने आरे हैं फीशे चे तो 146 वोल्ट आरे है यह सिंगल वायर की फिटिंग हुए यह उप्येस की है जैसे कि देशी उप्येस के यह मैंने इन्वेटर लिया था अब यह मैंने चार्ज कंट्रोलर लगाया यह एक इसके साथ मैंने छोटा था वल्ट मीटर लगाए हुआ है जो आठ वल्ट से लेके 30 वल्ट तक काम करता है यह बैटरी का मैंने लगाए हुआ है और एक सो असी पी एस की बैटरी है 21 प्लेट की है और यह चार्ज कंट्रोलर है पी एन पी पी टी और इस वक्त जो है मैंने एलेक्टिसिटी जो वाबडा से हारी थी वो मैंने बन कर दी है अब यह जो भी मेरा लोड चल रहा है यह सारा इस इनवर्टर के एसी लोड जो है वो इस इनवर्टर के थ्रू चल रहा है यह आप दे सकते हैं 229-23220 वल्ट यह बना रहा है यह मैंने एम पी पी टी सोलर चार्ज कंट्रोलर मैंने लगाया है यह मेरा यूनिटी का 203 मॉडल है अभी आप देख सकते हैं सोलर से जो मैक्सिमम फाइव पॉइंट फोर फाइव पॉइंट फाइव आ रहे हैं यह और यह आउट पुट पे मैक्सिमम एलेविन पॉइंट फोर एलेविन पॉइंट दे रहा है इस पे अभी मेरा तकरीबन एक एसी फैन एक डी सी फैन और कुछ एलेडी लाइट्स चल रही हैं पर इस चार्ज कंट्रोलर को जब मैं लेके आया था तो उन्होंने मुझे 12 वोल्ट पे चेक कर आया था यह मुझे और ऐसे ही लाक है क्योंके मेरे जो PWM चार्ज कंट्रोलर है उसकी कनेक्शन आपको पता है कि पैरलल में ही होते हैं तो मैंने ऐसे ही लाके लागा दिया था तो यह काफी अच्छा चल रहा था कुछ लॉसिस जो वायर के भी होते हैं कुछ लॉसिस एंगल गल के भी होते हैं उनको हटा कर भी यह मैंने उस टाम पे लगा कर मैंने चेक किया था यह कम से कम मेरे को 16-17 अंपेर दे रहा था यह मुझे पैरलल में बदा रहा हूं उसके यह मैंने लक्स पगेरा यह में लेकर आया था गे में लगा रहा था तो उसके बाद मैंने जब तो जब मैंने उस मैन्युल पेज को पढ़ा तो पर लिक्वा था ओंट के टो पैनल जासक्टे लिवार को सीरिस करके लगा सकते हैं दोदो की इस्टिंग बना के तो मैंने वै इफिजेंसी मिल रहा कि जब मैंने न्यू लाकर लगाओ अब विजेजान्ड है। व्यजाँ कि मुझे नहीं मिल!!! वे दिग मुझे सामचा था तो उस्के बदान गार तो ऑने थे कuli पे चल रहा है। पर ओन ओफ हो रहा है उसके बाद मैंने सोचा कि बैटरी के पॉइंट पहले लगा हूं या सोलर के पहले लगा हूं सब मैंने जिदो जिद करके देख लिए पर यह सीरीज में ही चल रहा है उसके बाद पैरलल में नहीं चल रहा है यह आप यह फिर से देख सकते हैं उपर से म 11.50, 11.40 के करीब इंपेर दे रहा है और इस ताइम जो टाइम है तकरीमन 12 बच के रिए 35 मिनट हो चुते हैं अब देख सकते हैं हमारे यहां कभी कबार इसा भी होता है कि जो लाइट है वो 24 गंटे भी नहीं होती वो यह साइड एरिया है बिल्कुल तो मेरा जो लोड है AC DC दो खेन लगे हुए है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ और कुछ अलेडी लाइट्स इसे बे चलती है जब तक सूरज होता है उसके बाद जितनी बेटरी में जान होती है वो चलता है और यह बेटरी भी मेरी तक्रीबन दो साल पुरानी है यह AC DC फेन है जेलेडी लाइट्स लगेंगे है AC में जेलेडी लाइट्स इसे में लेंगे और यह AC DC फेन है एक इसका रूम में बराबरा लेखने है दो फेन है यह मेरे पास DC ब्रेकर भी अवेलिबल है मैंने सोचा था कि मैं 300 वार्स की सोलर पेनल्स और पर्चेस करके इसके साथ 24 वाल्ट का सिस्टम बनाओ यह मैंने DC ब्रेकर भी पर्चेस की है पर टाइम ना होने के वज़ा से मैंने नहीं लगा सका और यह टंप्रेशर मेटर है यह वाल्ट मेटर है यह एमपेर मेटर है और यह यूनिटी का 203 मोडल है यह मेरे पास तोड़ा बहुत मुझे बिजली का काम आता है जो यूपेस की फिटिंग अगेरा कर मैं थोड़े बहुत अगेरा जो जाते हैं बिजली के वो मैं खुदी कर लेता हूँ जबाई में ACDC फैन में यूज कर रहा हूँ कुर्शीट फैन का मुझे काफी बाद में पता चला है जब मैंने आपकी वीडियो देखना शुरू की पर उसके बाद मुझे कुर्शीट फैन का पता चला इसकी वेसे वाइंडिंग की जो है उसके बाद में इसी शॉप कीपर से और सिर्किट लेके आया था दो वो भी खराब हो चुके है झाल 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 झाल